नई भोर। आज दफ्तर में काम बहुत था। रेवा जल्द से जल्द काम निपटा रही थी क्योंकि उसे बंटी को लेकर दशहरे का मेला दिखाने भी जाना था। तभी चपरासी ने आकर कहा, मैडम, बहुत देर से एक साहब आपसे मिलने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, उन्हें अंदर भेज दूं। भेज दो कहकर रेवा फिर फाइलों में व्यस्त हो गई। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? आवाज़ सुनकर रेवा चौंक पड़ी। वह सोचने लगी, ओह, यह तो निखिल की आवाज़ लगती है, इतने सालों बाद यहाँ क्यों और कैसे आया है? हाँ आइए, अपने दिल की तेज होती धड़कनों को काबू करते हुए रेवा ने कहा। पर्दा खुला और आशा के अनुरूप ही निखिल दरवाजे से भीतर आया। जैसे ही उसकी नज़र रेवा पर पड़ी वह चौंक पड़ा और हकलाते हुए बोला, रेवा तुम? मेरा मतलब है मैडम रेवा चौधरी, नगर आयुक्त। हाँ मैं ही हूँ, कहिए किस काम से आना हुआ? रेवा ने अपने भीतर उमड़ रहे तूफान को संयत करते हुए शांत स्वर में पूछा। मैं अपनी ज़मीन पर एक अस्पताल बनवाना चाहता हूँ, उसकी फाइल आपके यहाँ जमा है, यदि अनुमति मिल जाती तो आपकी बड़ी कृपा होती मैडम। निखिल ने मैडम शब्द पर खासा जोर दिया। अभी मैं जल्दी में हूँ, पहले सारे कागजात देख लूँ, जैसा होगा आपको मेरा स्टाफ सूचित करेगा, कहकर रेवा अपनी कुर्सी से उठ खड़ी हुई। निखिल उठकर बाहर चला गया। रेवा ड्राइवर को घर चलने को कह गाड़ी में बैठ गई। बैठते ही स्मृतियों ने उसे आ घेरा और वह यादों की गलियों में भटकने लगी। कॉलेज में कदम रखते ही उसका सामना निखिल से हुआ था। सुंदर सजीला निखिल शहर के एक नामी वकील का बेटा था। कॉलेज की हर लड़की निखिल की दीवानी थी और कक्षा में लड़कियों के बातचीत का टॉपिक भी निखिल ही हुआ करता था। रेवा के माता पिता शिक्षण से जुड़े थे और वह मध्यमवर्गीय परिवार से थी। गोरा रंग, लंबे बाल और तीखे नैन नक्श रेवा को खूबसूरत बनाते थे। वह पढ़ने में भी काफी अच्छी थी, इसलिए लड़कियों के बीच निखिल के प्रति दीवानगी देख वह हंसकर रह जाया करती थी। उसे निखिल जैसे लफंगे लड़के बिल्कुल भी पसंद न थे। कॉलेज आरंभ हुए लगभग पाँच महीने बीतने को थे कि एक दिन कॉलेज के सभी विद्यार्थी शहर से थोड़ी दूर स्थित जलप्रपात पर पिकनिक के लिए गए। वहां दोस्तों की फरमाइश पर निखिल ने कई गीत सुनाए। रेवा ने महसूस किया कि निखिल गीत गाते समय बार बार उसी की ओर देख रहा है।
न जाने क्यों रेवा को भी निखिल का उसे देखना अच्छा लगा। धीरे धीरे रेवा निखिल की ओर खींचने लगी। शायद उसे इस बात का गर्व होने लगा कि जिस निखिल का पूरा कॉलेज दीवाना है, वही निखिल उसे चाहने लगा है। अब निखिल और रेवा के प्रेम के बारे में सभी को पता था और कॉलेज की लड़कियां रेवा की किस्मत से ईर्ष्या करने लगी थीं। फाइनल ईयर खत्म होने को था। परीक्षाओं से पहले एक दिन निखिल रेवा को जिद करके अपने घर ले गया। उस समय निखिल के घरवाले किसी विवाह में शामिल होने के लिए बाहर गए हुए थे। निखिल ने मौके का फायदा उठाना चाहा था, परंतु रेवा किसी तरह वहां से बचकर आ पाई थी। उसे वापस घर पहुंचकर निखिल से और स्वयं अपने आप से नफरत होने लगी। रेवा सोचने लगी, आज तो अनर्थ ही हो जाता, गलती मेरी ही है, मैं ही निखिल की बातों और प्यार के झूठे खेल में आ गई। डॉट मैंने क्या सोचा था और वह कैसा निकला। फाइनल की परीक्षा देकर रेवा दूसरे शहर चली गई और सिविल सर्विसेज की परीक्षा की तैयारी में जी जान से जुट गई। अथक परिश्रम और प्रबल इच्छा शक्ति से रेवा ने सिविल सर्विसेज की परीक्षा उत्तीर्ण भी कर ली। उस दिन के बाद रेवा ने निखिल से अपने सारे संबंध तोड़ लिए।